नमस्कार दोस्तों, Education 24 में आपका स्वागत है। दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही खास होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि ba परीक्षा में कितना नंबर आने पे पास होते हैं, कितना नंबर आने पे फेल होते हैं और कितना नंबर आने पे बैक लगता है। पूरा डिटेल में इस वीडियो के अंदर हम लोग जानेंगे। तो आइए देर न करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम लोग ये जानेंगे कि ba परीक्षा में अगर पास होना है तो ba परीक्षा में पास होने के लिए कितना नंबर लाना होगा। दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि अगर आप ba परीक्षा में पास होना चाहते हैं तो ba परीक्षा में पास होने के लिए आपको सौ परसेंट में से छत्तीस परसेंट नंबर लाना होगा। यानी कि अगर आपका सौ नंबर का पेपर होता है तो आपको सौ में से छत्तीस नंबर लाना होगा। अगर आपका पचहत्तर नंबर का पेपर होता है तो आपको पचहत्तर में से सत्ताईस नंबर लाना होगा। अगर आपका पचास नंबर का पेपर होता है तो आपको पचास में से अठारह नंबर लाना होगा। यानी कि आपका पेपर चाहे सौ नंबर का हो, चाहे पचहत्तर नंबर का हो, चाहे पचास नंबर का हो, अगर आपको ba परीक्षा में पास होना है तो ba परीक्षा में पास होने के लिए आपको सौ परसेंट में से छत्तीस परसेंट नंबर लाना होगा। दोस्तों ये तो हम लोगों ने जान लिया कि ba परीक्षा में पास होने के लिए कितना नंबर लाना होगा। आगे दोस्तों हम लोग रिजल्ट के माध्यम से जानेंगे कि ba परीक्षा में किस सब्जेक्ट में कितना नंबर आने पे पास होते हैं, किस सब्जेक्ट में कितना नंबर आने पे फेल होते हैं और किस सब्जेक्ट में कितना नंबर आने पे बैक लगता है। सब कुछ हम लोग रिजल्ट के माध्यम से जानेंगे। तो आइए बिना किसी देरी के हम लोग शुरू करते हैं और रिजल्ट के माध्यम से जानते हैं। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं आपके सामने पहला रिजल्ट आया है। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि आपका तीन सब्जेक्ट का पेपर हुआ है, हिस्ट्री, पॉलिटिकल साइंस और सोशोलॉजी। यहाँ पे दोस्तों फर्स्ट सेमेस्टर, सेकेंड सेमेस्टर दोनों सेमेस्टर में आपका सौ सौ नंबर का पेपर हुआ है। यहाँ पे दोस्तों हिस्ट्री की बात की जाए तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि हिस्ट्री के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में सौ में से बावन नंबर आया है और सेकेंड सेमेस्टर में सौ में से चौवालीस नंबर आया है। यानी कि हिस्ट्री के अंदर आपका दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आया है। क्योंकि दोस्तों मैंने आपको पहले बता दिया कि अगर आपका सौ नंबर का पेपर होता है तो आपको पास होने के लिए सौ में से छत्तीस नंबर लाना होगा। जबकि दोस्तों हिस्ट्री के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में बावन नंबर आया है और सेकेंड सेमेस्टर में चौवालीस नंबर आया है, यानी कि दोनों सेमेस्टर में आपका छत्तीस नंबर से ऊपर आया है। इसलिए दोस्तों हिस्ट्री के अंदर आपका दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आया है। अब दोस्तों पॉलिटिकल साइंस की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि पॉलिटिकल साइंस के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में सौ में से बावन नंबर आया है और सेकेंड सेमेस्टर में भी आपका सौ में से बावन नंबर आया है। यानी कि पॉलिटिकल साइंस के अंदर भी आपका दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आया है, क्योंकि दोनों सेमेस्टर में आपका छत्तीस नंबर से ऊपर है। अब दोस्तों सोशोलॉजी की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि सोशोलॉजी के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में सौ में से बावन नंबर आया है और सेकेंड सेमेस्टर में सौ में से बारह नंबर आया है। यानी कि सोशोलॉजी के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में तो पासिंग नंबर आया है, लेकिन सेकेंड सेमेस्टर में आपका पासिंग नंबर नहीं आया है, क्योंकि सेकेंड सेमेस्टर में आपका छत्तीस नंबर से कम है, इसलिए दोस्तों सेकेंड सेमेस्टर में आपका पासिंग नंबर नहीं आया है। अब दोस्तों फाइनल की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि पार्ट वन में दो सौ सतासी है, पार्ट टू में दो सौ अस्सी है, पार्ट थ्री में दो सौ चौंसठ है। और यहाँ पर दोस्तों ग्रांड टोटल की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि आठ सौ इकतीस है। और यहाँ पर दोस्तों रिजल्ट की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि सप्लीमेंट्री दिखा रहा है, यानी कि यहाँ पे बैक लगा है।
अब दोस्तों यहाँ पे बैक क्यों लगा है ध्यान समझिए। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पे दोस्तों हिस्ट्री के अंदर इसका दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आया है और पॉलिटिकल साइंस के अंदर भी इसका दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आया है, यानी कि हिस्ट्री और पॉलिटिकल साइंस में इसका दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आया है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन सोशोलॉजी के अंदर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर दोस्तों सोशोलॉजी के अंदर इसका सेकेंड सेमेस्टर में पासिंग नंबर नहीं आया है। तो यहाँ पर दोस्तों सोशोलॉजी के अंदर इसका सेकेंड सेमेस्टर में पासिंग नंबर ना आने की वजह से यहाँ पर दोस्तों इसका बैक लगा है। तो इस बात को याद रखिएगा दोस्तों कि अगर आपका किसी दो सब्जेक्ट में दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आता है और किसी एक सब्जेक्ट में अगर आपका फर्स्ट सेमेस्टर सेकेंड सेमेस्टर में अगर आपका पासिंग नंबर नहीं आता है तो उस कंडीशन में दोस्तों आपका बैक लग सकता है। अब दोस्तों हम लोग दूसरे रिजल्ट को देखते हैं और दूसरे रिजल्ट के माध्यम से समझते हैं। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं आपके सामने दूसरा रिजल्ट आया है। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि आपका तीन सब्जेक्ट का पेपर हुआ है, हिस्ट्री, पॉलिटिकल साइंस और हिंदी लिटरेचर। यहाँ पे दोस्तों फर्स्ट सेमेस्टर सेकेंड सेमेस्टर दोनों सेमेस्टर में आपका सौ सौ नंबर का पेपर हुआ है। यहाँ पे दोस्तों हिस्ट्री की बात की जाए तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि हिस्ट्री के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में सौ में से अड़तालीस नंबर आया है और सेकेंड सेमेस्टर में सौ में से बयालीस नंबर आया है, यानी कि हिस्ट्री के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में सेकेंड सेमेस्टर में दोनों सेमेस्टर में आपका पासिंग नंबर आया है। क्योंकि दोस्तों मैंने आपको पहले बता दी कि अगर आपका सौ नंबर का पेपर होता है तो आपको पास होने के लिए सौ में से छत्तीस नंबर लाना होगा, जबकि दोस्तों फर्स्ट सेमेस्टर में अड़तालीस नंबर आया है, सेकेंड सेमेस्टर में बयालीस नंबर आया है, यानी कि दोनों सेमेस्टर में आपका छत्तीस नंबर से ऊपर आया है। अब दोस्तों पॉलिटिकल साइंस की बात की जाए तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि पॉलिटिकल साइंस के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर सेकेंड सेमेस्टर दोनों सेमेस्टर में ऑप्शन दिखा रहा है, यानी कि पॉलिटिकल साइंस का दोनों पेपर नहीं दिया गया है। अब दोस्तों हिंदी लिटरेचर की बात की जाए तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि हिंदी लिटरेचर के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में सौ में से बयालीस नंबर आया है और सेकेंड सेमेस्टर में सौ में से बहत्तर नंबर आया है, यानी कि हिंदी लिटरेचर के अंदर आपका दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आया है क्योंकि दोनों सेमेस्टर में आपका छत्तीस नंबर से ऊपर है। अब दोस्तों फाइनल रिजल्ट की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि पार्ट वन में दो सौ बयासी है, पार्ट टू में दो सौ उनासी है, पार्ट थ्री में दो सौ चार है। और यहाँ पर दोस्तों ग्रांड टोटल की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि सात सौ पैंसठ है। और यहाँ पर दोस्तों रिजल्ट की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि सप्लीमेंट्री दिखा रहा है, यानी कि यहाँ पे बैक लगा है। अब दोस्तों यहाँ पे बैक क्यों लगा है ध्यान समझिए। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि हिस्ट्री के अंदर भी इसका दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आया है और हिंदी लिटरेचर में भी इसका दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आया है, यानी कि इसका दो सब्जेक्ट में दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आया है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन पॉलिटिकल साइंस के अंदर अगर देखेंगे तो यहाँ पर दोस्तों पॉलिटिकल साइंस के अंदर इसका फर्स्ट सेमेस्टर सेकंड सेमेस्टर दोनों सेमेस्टर में एब्सेंट दिखा रहा है, यानी कि पॉलिटिकल साइंस का इसका दोनों पेपर नहीं दिया गया है। तो यहाँ पर दोस्तों पॉलिटिकल साइंस का दोनों पेपर न देने की वजह से यहाँ पर दोस्तों इसका बैक लगा है। तो इस बात को याद रखिएगा दोस्तों कि अगर आपका किसी दो सब्जेक्ट में दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आता है और किसी एक सब्जेक्ट में अगर आपका दोनों पेपर नहीं दिया गया है तो उस कंडीशन में दोस्तों आपका बैक लग सकता है। अब दोस्तों हम लोग तीसरे रिजल्ट को देखते हैं और तीसरे रिजल्ट के माध्यम से समझते हैं। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं आपके सामने तीसरा रिजल्ट आया है। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि आपका तीन सब्जेक्ट का पेपर हुआ है, हिस्ट्री, पॉलिटिकल साइंस और सोशोलॉजी। यहाँ पे दोस्तों फर्स्ट सेमेस्टर सेकंड सेमेस्टर दोनों सेमेस्टर में आपका सौ सौ नंबर का पेपर हुआ है। यहाँ पे दोस्तों हिस्ट्री की बात की जाए तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि हिस्ट्री के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में सौ में से उन्नीस नंबर आया है और सेकंड सेमेस्टर में सौ में से पैंतालीस नंबर आया है, यानी कि हिस्ट्री के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में पासिंग नंबर नहीं आया है। क्योंकि दोस्तों मैंने आपको पहले बता दिया कि अगर आपका सौ नंबर का पेपर होता है तो आपको पास होने के लिए सौ में से छत्तीस नंबर लाना होगा, जबकि दोस्तों फर्स्ट सेमेस्टर में केवल उन्नीस नंबर आया है, यानी कि फर्स्ट सेमेस्टर में आपका छत्तीस नंबर से कम है, इसलिए दोस्तों हिस्ट्री के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में पासिंग नंबर नहीं आया है, जबकि सेकेंड सेमेस्टर में आपका पासिंग नंबर आया है क्योंकि सेकेंड सेमेस्टर में आपका छत्तीस नंबर से ऊपर है। अब दोस्तों पॉलिटिकल साइंस की बात की जाए तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि पॉलिटिकल साइंस के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में सौ में से छत्तीस नंबर आया है और सेकेंड सेमेस्टर में सौ में से अड़तीस नंबर आया है, यानी कि पॉलिटिकल साइंस के अंदर आपका दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आया है क्योंकि दोनों सेमेस्टर में आपका छत्तीस नंबर से ऊपर है। अब दोस्तों सोशोलॉजी की बात की जाए तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि सोशोलॉजी के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में सौ में से सत्ताईस नंबर आया है और सेकेंड सेमेस्टर में सौ में से सत्रह नंबर आया है, यानी कि सोशोलॉजी के अंदर आपका दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर नहीं आया है क्योंकि दोनों सेमेस्टर में आपका छत्तीस नंबर से कम है। अब दोस्तों फाइनल की बात की जाए तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि पार्ट वन में दो सौ चौदह है, पार्ट टू में दो सौ चौबीस है, पार्ट थ्री में एक सौ बानवे है। और यहाँ पे दोस्तों ग्रांड टोटल की बात की जाए तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि छः सौ तीस है। और यहाँ पे दोस्तों रिजल्ट की बात की जाए तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि फेल दिखा रहा है। अब दोस्तों यहाँ पे फेल क्यों दिखा रहा है ध्यान समझिए। यहाँ पे दोस्तों अगर पॉलिटिकल साइंस के अंदर आप देखेंगे तो यहाँ पे दोस्तों पॉलिटिकल साइंस के अंदर इसका दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आया है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन सोशोलॉजी के अंदर और हिस्ट्री के अंदर आप देखेंगे तो यहाँ पे दोस्तों सोशोलॉजी के अंदर इसका दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर नहीं आया है और यहाँ पे दोस्तों हिस्ट्री के अंदर इसका फर्स्ट सेमेस्टर में पासिंग नंबर नहीं आया है, यानी कि इसका हिस्ट्री और सोशोलॉजी में मिला के इसका तीन सेमेस्टर में पासिंग नंबर नहीं आया है। तो यहाँ पर दोस्तों दो सब्जेक्ट का मिला करके तीन सेमेस्टर में पासिंग नंबर ना आने की वजह से यहाँ पर दोस्तों इसको फेल किया गया है। तो इस बात क्या देखिएगा दोस्तों कि अगर आपका किसी एक सब्जेक्ट में दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आता है और किसी दो सब्जेक्ट का मिला करके अगर आपका तीन सेमेस्टर में पासिंग नंबर नहीं आता है तो उस कंडीशन में दोस्तों आपको फेल कर दिया जाएगा। दोस्तों BA एग्जाम में अगर आपको पास होना है तो केवल आपको एक बात याद रखना है कि अगर आपका सौ नंबर का पेपर होता है तो आपको पास होने के लिए सौ में से छत्तीस नंबर लाना होगा। अगर आपका पचहत्तर नंबर का पेपर होता है तो आपको पास होने के लिए सत्ताईस नंबर लाना होगा। और अगर आपका पचास नंबर का पेपर होता है तो आपको पास होने के लिए अठारह नंबर लाना होगा। अगर आप इन बातों को याद रखेंगे तो BA एग्जाम में कभी फेल नहीं होंगे। दोस्तों आज इस वीडियो को मैं यहीं पर स्किप करता हूँ, मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक ऊपर चाहिए। Thank you दोस्तों।